हेलो गाईज यूर वेलकम ओन फ्लेक्शर आज हम इस लेक्शर में क्या स्टेडी करेंगे बहुत थोरी ओफ हाइड्रोजन एट्टम एंड अनर्जी एक्स्प्रेशन ड्राइव करेंगे तो इससे पहले हम हमारी मोटिवेशनल थोट की तरफ चलते हैं हमारा आज का थोट क्य है महांता कभी भी ना गिरने में नहीं बलकि हर बार गिरकर उठ जाने में हैं तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं हमारा लेक्शर है बहुर थोरी ओफ हाइड्रोजन एक्टम तो सबसे पहले हम इसके बारे में पढ़ते हैं क्या है बहुर थोरी नील्स बहुर्स सक्षीड अबसे लेक्शीद गरुट दा उपजाब हैड्रोजन स्पेटरम टर्प फी ऑफ ट्वॉप उपॉस्टिलेट जो नील्स बहुर्स थे उन्होंने दो पॉस्टिलेट के बेस पे हाइड्रोजन स्पेट्रम को क्या किया था एक्स्पेइन किया था तो इसमें पहला क्या है हम इसमें क्या बताये गया है लोगा जब हमारा इलक्त्रोन के वाल सर्टेंट अलावड शर्कुलर ओर्वीट में तो क्या करेगा वीच ऑर स्टेशनरी state in the sense there are no radiation is emitted ये जो हमारी क्या है ये एक stationary state है तो इसमें अगर इसी में मुझ करता है तो हमारा जो electron है वो radiation को emit नहीं करेगा अगला postulate क्या है हमारा और हमने निल्बोर्ग के बारे में पहले भी पढ़ा था जो किस orbit को कैसे अलाओ करता है जिसका integral multiple किसका multiple हो एंगुलर momentum is equal to integral multiple of h by of 2π वो ही केवल और्विट अलाओ करते हैं तो ये h by of 2π क्या है h cut h by of 2π को हमने क्या लिखते है h cut और ये n की value कहां से कहां तक n इसे integral multiple 2 1 2 3 अब आते हैं next emission or absorption of radiation occur only when the electron make a transition from one stationary state to another हमारी जो radiation है वो कब emit या फिर absorb करेंगी जब हमारा transition एक स्टेट से दूसरे स्टेट में होगा जैसे हमारा electron यहां से यहां transit करेगा तब क्या होगा हमारी radiation emit होंगी और इसी तरह से अब जोब भी जब हमारी transition one state to another होगा तभी radiation emit or absorb करेंगी अब क्या radiation has definite frequency given by the condition जो हमारी radiation होगी जो हमारी radiation होगी वो क्या होगी एक definite frequency के साथ होगी तो यह क्या है हमारी energy h is equal to mu m n this is our radiation energy and यह em minus of en क्या है यह हमारी state को represent कर रहा है जैसे यह em state है और यह क्या है हमारी en तो transition कहां शे कहां तक हो रहा है यह उसको represent कर रहा है where em and en are the energy of the state m and and respectively अब चलते हैं इसके energy expression पर energy of hydrogen atom in nth state तो कैसे निकालेंगा energy को जैसे हमारा electron है वो कैसे मू कर रहा है circular orbit में तो उसका एक क्या होगा nucleus और वो ऐसे revolve कर रहा है एक orbit के अंदर तो यह nucleus है और यहां से यहां तक की distance जैसे हमारा electron है वो यहां है और यह distance कितनी है r तो इसकी energy कैसे लिखेंगे हम इसकी energy होगी e is equal to 1 by 2 mv square minus e square divided by 4 pi epsilon note r यह क्या है हमारी kinetic energy और यह क्या है potential energy यह r क्या है यह यह क्या है r अब क्या करते हैं एक circular orbit में कर रहा है तो उसके उपर circular force भी लगेगा mv square divided by r equal to e square divided by 4 pi epsilon note r square अब यहां r से r क्या हो गया cancel हो गया और हमारे पास e square upon 4 pi epsilon note r की value r की क्या वो आ गई mv square अब हम इस mv square को कहां use कर देंगे यहां पर use कर देंगे तो हमने इस mv square को यहां पर use कर दिया और हमारे पास क्या आया e is equal to minus 1 by 2 mv square इसके बाद हमारा यह तो हमने यहां से निकाला था और यह v क्या होता है v क्या होती है velocity 2 pi mu और r यह 2 pi mu यह circular orbit के वज़े से है और minus of e is equal to यह है energy nh mu by of 2 अब हम इससे क्या करेंगे यह जो हमारे पास 4 equation given है इनसे क्या करेंगे हम यह जो equation 3rd and 4th है यहां से हम mu को remove यह वर eliminate करेंगे तो कैसे करेंगे हम 3rd से mu की value निकालेंगे and 4th equation में put करेंगे थर से हमारी mu की value निकालेंगे क्या आई mu is equal to v upon 2 pi r अब हमने इस value को किसके अंदर रख दिया equation number 4 के अंदर nhv by 2 into 2 pi r यह v और divide by 2 pi r किसकी value put कर दी mu की और हमारी e की value क्या आगई nhv by 4 pi r अब हमने इनसे mu को eliminate कर दिया अब क्या करेंगे हम इस इनसे r को eliminate करेंगे और हमारा कहा कहा पर है एक तो यहां पर है और एक equation 2 में तो इन दोनों equation से हम किसकी value निकालेंगे 1 by r की तो इससे हमने 1 by r की value निकालेंगे तो क्या करेंगे यह जो बाकी की term है वो इस एक की side चली जाएगी और हमारी 1 by r की value आ जाएगी इसमें भी इसी तरह से 1 by r की value निकाल लिए और बाकी की term इस side shift हो जाएगी तो हमने यह निकाल लिए 1 by r की value अनर्जी के जो हमारा mu की value पुट करने के बाद expression आये था उससे minus of e 4 pi divided by n h v और यह value निकाल लिए हमने equation second से 1 by r equal to 4 pi epsilon 0 m v square divided by e square अब हमने इन दोनों को क्या कर दिया equal put कर दिया और क्या किया हमें हमें यहां से किसकी value निकालनी है v की value निकालनी है तो हमने v की सारे इस v को इधार लेके गए और यह क्या होगा है v की cube हो गई और बाकी सभी को हम इस साइड नीचे shift कर दिया 4 pi से 4 pi क्या हो जाएगा cancel out हो जाएगा और क्या बचेगा हमारे पास यह v की cube आएगी अगर हम इसका cube हटाएंगे तो यह power 1 by 3 हो जाएगी minus e e square divided by n h epsilon not m यह किसकी value आगई हमारी v की value अब हम इस v की value को क्या करेंगे हमारी जो first equation है यह e is equal to minus m v square इसमें use करेंगे हमने क्या कर दिया v की value minus वो जो e की value थी e is equal to minus m v square उसमें use कर दी 1 by 2 minus 1 by 2 m और v square की जगे यह v की value रख दी और इसका square कर दिया तो power कितने आ गई 2 by 3 अब हमें यहां से क्या निकालना है e की value निकालना है हमें तो energy का expression चाहिए तो हम क्या करेंगे e की term को एक side shift कर लेंगे तो e की इस e को हम इधार लेके आएंगे तो इसकी power कितनी हो जाएगी 1 by 3 तो minus बाकी इधार क्या क्या बच जाएगा minus 1 by 2 m e square divided by n h epsilon note m इसकी power 2 by 3 अब हमें e की value चाहिए तो हम both side क्या कर देंगे cube से power में cube से multiply कर देंगे तो क्या हो जाएगा हमारी power कितनी बच जाएगी 1 और इस side कितनी बच जाएगी यह square बच जाएगी यहां पर इस terms की और इस क्या हम cube करके रख देंगे तो यहां पर क्या आएगा m का cube होगा और निच्चे क्या आएगा 2 का cube यानि 8 और यह m का cube है और यहां से हमें क्या मिलेगा m square निच्चे क्या हो जाएगा m square तो m का cube और ये cancel हो जाएगा केवल हमारे पास m बच जाएगा और ये हमारे पास क्या जाएगा energy का expression आ जाएगा e is equal to minus m e की power 4 8 epsilon not square h square into 1 by of n square ये सारी values क्या है हमारे पास constant है इसकी value हम put कर लेंगे और हमारे पास क्या value निकल के आएगी minus 13.6 divided by n square और इस energy expression की क्या value sorry क्या unit होगी electron watt तो ये हमारा है energy का expression e is equal to minus m e की power 4 divided by 8 epsilon not h square into 1 by n की cube हम इस energy expression को h cut की term में भी लिख सकते हैं h cut की term में लिखेंगे तो क्या होगा h cut की कितनी value होती है sorry h cut is equal to h upon 2 pi तो h upon 2 pi रख देंगे तो हमारे पास इसमें आजाएगी value h cut की terms में आजाए तो आज की lecture में इतना ही आगे आने वाले अगले lecture में हम हाइड्रोजन एक्टम की radius एंड इसके spectrum के बारे में discuss करेंगे आगे आने वाले lecture में so thank you for watching